नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने ही चैनल Growpunji में। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं मेटल सेक्टर के उस स्टॉक के बारे में जिसमें हमें बहुत ज्यादा डाउन ट्रेंड देखने को मिल चुका है, जिस स्टॉक का नाम है TATA STEEL. दोस्तों, जहां हमें मार्केट में डाउन ट्रेंड देखने को मिल रहा है, वहीं हमें मेटल सेक्टर के स्टॉक TATA STEEL में एक छोटा सा अप ट्रेंड देखने को मिल रहा है और फ्राइडे के दिन हमें TATA STEEL में एक पॉजिटिव क्लोजिंग भी देखने को मिली है। तो दोस्तों, वीडियो में हम जानेंगे कि क्या यहाँ से हमें TATA STEEL के स्टॉक में एक अच्छा रिवर्सल देखने को मिल सकता है, क्या इस प्राइस पर हमें TATA STEEL के स्टॉक को बाय करके चलना चाहिए या फिर अभी और वेट करना चाहिए। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो लास्ट तक जरूर देखिए। दोस्तों, TATA STEEL के स्टॉक की प्राइस चल रही है 1118 और फ्राइडे के दिन हमें TATA STEEL के स्टॉक में एक पॉजिटिव क्लोजिंग देखने को मिली है। दोस्तों, जहां हमें NIFTY में फ्राइडे के दिन एक 200 पॉइंट का डाउन ट्रेंड देखने को मिला, वहीं हमें मेटल सेक्टर के स्टॉक TATA STEEL में एक पॉजिटिव क्लोजिंग देखने को मिली है। फ्राइडे के दिन TATA STEEL का जो हाई था वो था 1134 का। दोस्तों, अब हम ये जान लेते हैं कि हमें TATA STEEL के स्टॉक में शॉर्ट टर्म के लिए पोजीशन बनानी चाहिए या फिर अभी वेट करना चाहिए। लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले आप हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को प्रेस करें, जिससे आपको हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले और ऐसे ही स्टॉक मार्केट में स्टॉक्स की न्यूज मैं आपके लिए लेके आता रहूं। दोस्तों, आप देख सकते हैं कि लास्ट कुछ मंथ में TATA STEEL के स्टॉक में 30% का डाउन ट्रेंड देखने को मिल चुका है। TATA STEEL में जो लो था वो था 1063 का और TATA STEEL में 1050 की प्राइस पर एक बड़ा सपोर्ट देखने को मिल रहा है, जहां से TATA STEEL ने एक रिवर्सल दिखाया है। और लास्ट टू डेज में हमें TATA STEEL के स्टॉक में काफी अच्छा वॉल्यूम भी देखने को मिल रहा है। अगर आप TATA STEEL के स्टॉक में एंट्री लेना चाहते हैं शॉर्ट टर्म के लिए या फिर LONG TERM INVESTMENT करना चाहते हैं, तो दोस्तों इस प्राइस पर आप TATA STEEL के स्टॉक में एंट्री लेके चल सकते हैं, क्योंकि हमें यहाँ से TATA STEEL के स्टॉक में एक अच्छा रिवर्सल देखने को मिल सकता है। और आपको जो एसएल मेंटेन करना है वो आपको एसएल मेंटेन करना है 1050 की प्राइस का, यानी कि 70 पॉइंट का आपको एसएल मेंटेन करना है। अगर आप टारगेट देखोगे तो दोस्तों आपको शॉर्ट टर्म में TATA STEEL के स्टॉक में 100 से 200 पॉइंट के टारगेट देखने को मिल सकते हैं। अगर आपने लॉन्ग टर्म के लिए INVESTMENT करना चाहते हैं फिर किया हुआ है तो होल्ड करके चले। लॉन्ग टर्म में हमें TATA STEEL के स्टॉक में और अच्छा अपट्रेंड और अच्छे रिटर्न देखने को मिल सकते हैं। I hope दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर यह वीडियो आपको पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। जय हिंद।